Hello friends, welcome to Study with देव। Study with देव youTube channel पर मैं देवेंद्र आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आपने अभी तक Study with देव youTube channel को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन बटन जरूर ऑन कर लीजिए, ताकि जब भी नर्सिंग, फार्मेसी और पैरामेडिकल से जुड़ी हुई कोई भी नई अपडेट आए, चाहे क्लोज क्लास की अपडेट आए, चाहे एमसीक्यू की अपडेट आए या कोई नया अपडेट आता है नोटिफिकेशन रिलेटेड, तो सारी जानकारी आपको इस चैनल के माध्यम से टाइम टू टाइम प्रोवाइड करवाई जाती है। इसके अलावा मैं आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ देना चाहता हूँ। इस न्यूज़ को सभी ध्यान से सुनना और इस मेरी बात को फॉलो करते हुए आगे बढ़ना। आगे क्लास बाद में स्टार्ट करेंगे, उससे पहले मैं बता दूँ, मेरा प्लान है कि मैं 20 या 19 तारीख से 20 तारीख के आसपास से आप सभी के लिए 100 एमसीक्यू रेगुलर एक क्लास एमसीक्यू की ओनली क्लास, उसमें ओनली एमसीक्यू ही रहेंगे। 100 एमसीक्यू क्यों 34 बिल्कुल पेपर के पैटर्न के अकॉर्डिंग, बिल्कुल पेपर जैसे क्वेश्चंस, मतलब पेपर से पहले पेपर जैसा मानकर चलो, पेपर का जिस प्रकार पैटर्न रहता है, 34 क्वेश्चन biology के, 33 क्वेश्चन फिजिक्स, 33 क्वेश्चन chemistry के, इस प्रकार का जो पैटर्न रहता है उस पैटर्न को फॉलो करते हुए मैं आप सभी के लिए डेली एमसीक्यू लाने का सोच रहा हूँ। अगर आप सभी इस क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करोगे, इस क्लास में अगर 1000 व्यू आप क्रॉस करवाते हो तो मैं सोचूंगा कि आपको, क्योंकि इसी क्लास में मैं अनाउंस कर रहा हूँ, बाकी किसी क्लास में अनाउंस नहीं कर रहा, इस अकेले क्लास में अनाउंस कर रहा हूँ कि आपको पेपर्स चाहिए या नहीं चाहिए, तो उसके लिए आपको बस यही शर्त है कि आपको 1000 प्लस व्यू इसमें क्रॉस करवाने होंगे। आज की अपनी क्लास जो रहेगी वृद्धि एंड परिवर्धन, यानी कि जो प्लांट्स में वृद्धि किस प्रकार होती है, परिवर्धन किस प्रकार होता है, कौन कौन से हार्मोन इसमें काम करते हैं, कौन कौन से एंजाइम हार्मोन्स होते हैं, उन हार्मोन्स वगैरह के बारे में हम बात करेंगे। प्लांट्स में कौन कौन से हार्मोन, पूरी क्लास आज की इस एक ही क्लास में पूरा चैप्टर मैं कंप्लीट करवा दूंगा। बिल्कुल ऐसा चैप्टर रहेगा, एक भी क्वेश्चंस बाहर नहीं जाएगा। जो भी RUHS NURSING ENTRANCE EXAM में क्वेश्चंस आने वाले हैं, सारे क्वेश्चंस यहीं से आने वाले हैं। तो आप सभी से छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप अभी इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन ऑन कर लीजिए। वृद्धि एवं परिवर्धन क्या होता है, मतलब आपकी ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के बारे में हम बात करेंगे। प्लांट्स में किस प्रकार ग्रोथ होती है, किस प्रकार डेवलपमेंट होता है, मतलब क्या क्या इसमें चेंजेस आते हैं, कौन से हार्मोन इनमें काम करते हैं, सबके बारे में हम इस वीडियो में या इस क्लास में बात करेंगे। तो आप सभी के लिए बहुत ही ज़बरदस्त क्लास रहने वाली है, बहुत ही शानदार क्लास रहने वाली है। तो आप सभी का सपोर्ट मुझे चाहिए। सपोर्ट आप प्रॉपर नहीं करते फिर भी मैं क्लासें लेता हूँ, क्यों? क्योंकि मुझे अच्छा लगता है आप सभी को। कुछ स्टूडेंट से जो मेरा जो चाहते हैं कि मैं उनके लिए क्लासें लूँ, इसलिए मैं क्लासें आपके लिए लेता हूँ। रेगुलर आपकी बायो की क्लासेज होती है, फिजिक्स क्लासेज होती है, chemistry की होती है, और इसके साथ साथ नोटिफिकेशन भी मैं आपको प्रोवाइड करवाता हूँ। अगर आप चाहते हो कि आपको टेस्ट सीरीज मिले जल्दी ही से जल्दी, यानी कि जो कुछ 1000 एमसीक्यू रहेंगे वो तो आपको पेड मिलेंगे, वो तो पेड मिलने वाले हैं, उनमें तो पीडीएफ आपको पेड मिलेगी, लेकिन जो आपके ये क्वेश्चंस रहेंगे, जो रेगुलर क्लासेज होगी, वो आपको बिल्कुल फ्री में रहने वाले हैं। अगर आप सभी की डिमांड रहती है। अगर
हेलो बच्चों, अगर आपको English बोलने में हिचकिचाहट होती है, अपने English इंटरव्यू की तैयारी करनी है और फर्राटेदार अंग्रेजी बोलना चाहते हो, तो आप सबके लिए एक गुड न्यूज, Doubtnut ऐप लाया है आप सबके लिए English Speaking Course, जहां English के टॉप टीचर्स आपको एकदम बेसिक से English बोलना सिखाएंगे, वो भी हिंदी भाषा में। यानी अब आप हमें से हर बच्चा अंग्रेजी बोल सकता है और साथ ही इस कोर्स के अंत में आप सबको सर्टिफिकेट भी दिया जाएगा। तो अभी जाइए और डाउटनट ऐप पर यह कोर्स खरीदिए और अपने अंग्रेजी बोलने के सपने को पूरा कीजिए। पूरे भारत में सबसे बढ़िया दाम और इतना टॉप क्वालिटी का कोर्स सिर्फ डाउटनट पर मिलेगा। कोर्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में।
अगर आप हर क्लास पे 1000 प्लस व्यू करवाते हो, देखते हो, तो मैं ज़रूर वो क्लासें आपके लिए लेकर आ रहा हूँ, ठीक है। वैसे भी लाने है मेरे को प्लान तो यहीं से, अगर फिर तो मैं प-, 20 से ले आऊँगा, अगर आप नहीं करवाते हो 1000 व्यू क्रॉस तो उसके बाद मैं कब लाऊंगा, फिर वो क्लासेज आपके लिए लेकर आऊँगा बाद में, मतलब एक, एक दिसंबर के आसपास। बट मैं चाहता हूँ पहले ले आऊँ तो अच्छा रहे। वृद्धि क्या होती है? वृद्धि एक अवयव या अंग या इसके किसी भाग या यहाँ तक कि एक कोशिका के आकार में अनुक्रमणीय स्थायी बढ़त वृद्धि कहलाती है। क्या कहलाती है? जो अनुक्रमणीय स्थायी बढ़त होती है, मतलब या तो किसी अवयव में या किसी ऑर्गन, जो प्लांट्स का कोई ऑर्गन है उसमें, या इसके किसी भाग में, यहाँ तक कि एक कोशिका में भी अगर कोई अनुक्रमणीय बढ़त होती है, मतलब अनुक्रमणीय उसका बढ़त हो जाती है, तो उसे हम बोलते हैं वृद्धि। क्या बोलते हैं उसे? ग्रोथ बोला जाता है, ठीक है। वृद्धि की डेफिनेशन आपने देख ली। बात करते हैं point number, point to point बात करेंगे। अपन ज़्यादा थ्योरी के चक्कर में नहीं फंसेंगे, अपने पास इतना टाइम नहीं है। हालांकि सिलेबस चाहे तो करवा सकते हैं, क्योंकि सिलेबस को कुछ भी नहीं है, कोई भी करवा सकता है, लेकिन हम इसमें ओनली सिंपल तरीके से चल रहे हैं, बिल्कुल शानदार तरीके से, ठीक है। बात करते हैं विभज्योतक की कोशिकाओं में विभाजन और स्वस्वास्थ्य की क्षमता होती है। जो विभज्योतक के सेल्स होती है, जो विभज्योतक की से-, कोशिकाएं होती है, उनमें कौन सी क्षमता होती है? विभाजन की और स्व स्वास्थ्यता यानी कि निरंतरता की क्षमता होती है। जो विभज्योतक के सेल्स होती है उनमें विभाजन होने की और निरंतर होने रहने की उनमें क्षमता होती है। तो ये बात भी आपको ध्यान रखनी होगी। क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि विभज्योतक में विभाजन की क्षमता और स्वशाश्वतता यानी कि निरंतरता की क्षमता किसमें होती है? तो विभज्योतक की कोशिका में यह क्षमता होती है। बात करते हैं वृद्धि का खुला स्वरूप। वृद्धि का खुला स्वरूप जिसमें विभज्योतक की क्रियात्मक, क्रियात्मक, क्रियात्मकता से पौधे के शरीर में सदैव नई कोशिकाओं का जोड़ा जाता है। यानी कि जो वृद्धि का खुला स्वरूप होता है, जिसमें वृद्धि का जो खुला स्वरूप होता है जो अपन को दिखाई देता है, उसमें विभज्योतक की वजह से ही, विभज्योतक की जो क्रिया होती है उसके कारण इस पौधे के शरीर में सदैव नई कोशिकाओं को जोड़ा जाता है। यानी कि विभज्योतक जो सेल्स होती है उनकी वजह से हमेशा प्लांट्स के प्लांट्स में नई नई कोशिकाओं को जोड़ा जाता है, ठीक है। आगे हम बात करते हैं पॉइंट नंबर 4 की। पॉइंट नंबर 4 क्या कहलाता है कि क्या कहता है कि विभज्योतक जो कि द्विबीजपत्री और अनावृत बीजी पादपों में उनके जीवन के बाद प्रकट होते हैं। यानी कि जो द्विबीजपत्री होते हैं, द्विबीजपत्री पादप होते हैं, और जो अनावृत बीज यानी कि आवृत बीज अपन नॉर्मल होते हैं, जबकि अनावृत बीज जो भी होते हैं उन पादपों, उन पादपों में उनके जीवन के बाद में प्रकट होते हैं।
और उनके अंग भी चौड़ाई और बढ़ाई चौड़ाई को बढ़ाते हैं, यानी कि उन अंगों की चौड़ाई को बढ़ाते हैं जहां ये सक्रिय होते हैं और पार पार्थ विभज्योतक सहवनी एदा या कोग एदा उसे कहते हैं। यानी कि पार्थ विभज्योतक जो ऐसा होता है इसको क्या करते हैं, उसी जगह को बढ़ाते हैं, इसको बोला जाता है सहवनी एदा या कोग एदा इसको बोलते हैं, कोग कैम्बियम या वेस्कुलर कैम्बियम इसे बोला जाता है। किसमें पाई जाती है? द्विबीजपत्री और <coughs> सॉरी द्विबीजपत्री और अनावृत बीजी पादपों में पाए जाते हैं, उनके जीवन के बाद में प्रकट होते हैं। ठीक है, आगे हम बात करते हैं अगले पॉइंट की ओर। ताजा भार, शुष्क भार, लंबाई, क्षेत्रफल, आयतन, कोशिकाओं की संख्या आदि से वृद्धि को मापा जा सकता है। वृद्धि को किस किस से मापा जा सकता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका बनेगा यहाँ से कि वृद्धि में किस वृद्धि किस में किस किस को मापा जाता है। तो आपको एक तो ताज़ा भार, उसका प्रेजेंट टाइम पे क्या वेट होगा, शुष्क भार यानी कि ताज़ा भार और सूखने के बाद उसका क्या वेट रहने वाला है, लंबाई उसकी क्या लंबाई हुई, उसका क्षेत्रफल क्या है और उसका आयतन क्या है, कोशिकाओं की संख्या क्या है, इसके आधार पर जो होता है वृद्धि होती है, वृद्धि को मापा जा सकता है। तो ये अपने ये बात भी आप ध्यान रखना कि वृद्धि को किस प्रकार मापा जा सकता है। ठीक है, आगे बात करते हैं पराग नलिका की वृद्धि को लंबाई के रूप में मापते हैं। जो पराग नलिका होती है, आपने देखा होगा जब आपने पढ़ा था पराग नलिका की वृद्धि वगैरह अगर आपने पढ़ रखा होगा, क्योंकि जो अपना चैप्टर था ये चैप्टर हो चुका है, इस चैप्टर में अपन को देखा होगा पराग नलिका की लंबाई कितनी होती है और पराग नलिका की वृद्धि किसकी वजह से होती है, बोरोन को, बोरोन की वजह से होती है, बोरोन एलिमेंट्स की वजह से होती है। और इसको, इसकी वृद्धि को किस रूप में मापते हैं, तो इसको हम मापते हैं लंबाई के रूप में। तो क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि पराग नलिका की वृद्धि को खाली स्थान के रूप में मापा जाता है, लंबाई, चौड़ाई, क्षेत्रफल और आयतन, ये चीज़ें आपको दे देंगे। तो उसको किस रूप में मापते हैं, उसको लंबाई के रूप में मापा जाता है। वृद्धि की वृद्धि की अवधि को तीन चरणों में बांटा गया है। जो भी वृद्धि होती है, जो भी ग्रोथ होती है, उस ग्रोथ का जो टाइम पीरियड है उसको तीन चरणों में बांटा गया है। कौन कौन से चरण है? विभज्योतकी, दीर्घीकरण, परिपक्वता, दीर्घीकरण और परिपक्वता। सबसे पहले उसका क्या होगा, विभाजन होगा, फिर उसके बाद उसका दीर्घीकरण होता है और फिर उसके बाद क्या होता है, उसकी परि उसमें परिपक्वता आती है। यानी कि जो आपकी ग्रोथ होती है, ग्रोथ जो होती है, ग्रोथ को तीन पार्ट्स में डिवाइड किया हुआ है। कौन कौन से में, एक तो विभज्योतकी, दीर्घीकरण और परिपक्वता। यानी कि सबसे पहले उसमें विभाजन होगा, उसके बाद उसमें टाइम लगेगा, धीरे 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 उसमें थोड़ी सी डेवलपमेंट होगा, फिर लास्ट में जाके पूरी फुल्ली डेवलपमेंट उसमें होने लग जाता है। ठीक है, तो ये तीन चरण होते हैं। आगे हम बात करते हैं पॉइंट नंबर, अगले पॉइंट के पॉइंट नंबर एट की हम बात करते हैं। मूल सिकान और परोसिकान द्वारा वृद्धि का विभज्योतकी चरण प्रदर्शित किया जाता है। यानी कि जो अपन ने देखा होगा नई नई जो मूल जड़ें होती है, नई जड़ों में जो आगे की टिप होती है उनमें, और जो प्रोसिक्स यानी प्रोसिखान यानी कि जो अपने पत्ता होता है उसकी नई पत्तियां जब कलियां निकलती, पत्ते निकलते हैं, नए नए पत्ते जब स्टार्ट होने बनने लगते हैं तो हल्की हल्की सी आपको दिखने लगती है, तब उसमें उस टिप पे क्या पाया जाता है, उस टिप पे पाया जाता है आपका विभज्योतकी चरण। यानी कि वहाँ पे विभज्योतकी उत्तक या विभज्योतकी सेल्स पाई जाती है, तो इसे विभज्योतकी चरण प्रदर्शित होता है, क्योंकि वहाँ पे विभाजन बहुत अधिक होता है। क्या होता है वहाँ पर, विभाजन बहुत अधिक होता है। कहाँ कहाँ पे, जो मूल का टिप होता है, मूल यानी कि जड़, जड़ का जो टिप होता है उस पर रूट के टिप पे और प्रो, प्रो यानी कि जो ऊपर वाला जो पार्ट्स होता है उसके जो टिप पे वो कोशिकाएं होती हैं उनमें बहुत ज़्यादा डिवीजन होता है, बहुत ज़्यादा विभाजन होता है, वो क्या प्रदर्शित करते हैं, विभज्योतकी चरण प्रदर्शित करते हैं, ठीक है। अगला पॉइंट है बड़ा हुआ रसदानी भवन, बड़ा हुआ रसदानी भवन, कोशिका विशालीकरण, नव कोशिका भित्ति निक्षेप उन कोशिकाओं के लक्षण हैं जो विभज्योतकी क्षेत्र के समीप स्थित होते हैं। यानी कि बड़ा हुआ रसदानी भवन, यानी कि बड़ा बड़ा हुआ, यानी कि बड़ा हुआ रसदानी जो वैक्यूल होती है, जो बड़ा हुआ रसदानी रसदानी कोशिका विशालीकरण यानी कि कोशि, कोशिका का विशाल होना, नव कोशिका भित्ति निक्षेप यानी कि नई कोशिका भित्ति का निक्षेप होना उन कोशिकाओं के लक्षण हैं जो विभज्योति के क्षेत्र के समीप स्थित होती है। यानी कि ये जो सारे लक्षण हैं ये किस कौन सी कोशिकाओं के, ये सारे लक्षण उन कोशिकाओं के हैं। ये सारे लक्षण जो हैं आप देख रहे हो, ये सारे लक्षण किसके हैं, जो विभज्योति क्षेत्र होता है आपका उसके समीप स्थित सभी सेल्स के ये सारे लक्षण आपको देखने को मिलते हैं। बात करते हैं परिपक्वन चरण। आपने देखा कि जो आपका विभज्योतकी चरण होता है वो कहाँ होता है, एक तो मूल के शिखान पर और प्ररोह के शिखान पर, यानी कि उनके टिप पर होता है, जो एंड पार्ट्स, जो एंड पार्ट्स होता है उन पर ये होता है। इसी के साथ परिपक्वन चरण, परिपक्वन चरण में क्या होता है, कोशिकाएं भित्ति की मोटाई और जीव द्रव्य के रूपांतरण में के रूप में परिपक्वन चरण में अधिकतम आकार को प्राप्त करती है। यानी कि जो परिपक्वन चरण होता है, जैसा कि विभज्योतकी चरण होता है, विभज्योतकी चरण के बारे में मैंने वैसे पहले आपको बताया कि उसमें क्या होता है, विभाजन होता है, बहुत ज़्यादा क्या होता है, विभाजन होता है सेल्स का। बट जो आपका परिपक्वन चरण होता है, परिपक्वन चरण जो होता है इसमें क्या होता है, इसमें कोशिका भित्ति की मोटाई और जीवद्रव्य के रूपांतरण के रूप में परिपक्वन चरण में अधिकतम आकार प्राप्त कर लेते हैं। यानी कि मैक्सिमम जो उसकी साइज होती है, मैक्सिमम जो आकार होता है वो कोप का प्राप्त, प्राप्त कर लेती है सेल्स, वो कर लेती है परिपक्वन चरण में, ठीक है। आगे हम बात करते हैं समय की प्रति इकाई, समय की प्रति इकाई के दौरान बढ़ी हुई वृद्धि को वृद्धि दर कहते हैं। तो क्वेश्चन ध्यान रखना कि वृद्धि दर किसे कहते हैं, तो क्वेश्चन ये बन सकता है यहाँ से कि वृद्धि दर किसे कहते हैं, तो समय के प्रति इकाई, समय की प्रति इकाई के दौरान बढ़ी हुई वृद्धि को यानी कि ग्रोथ को, ग्रोथ रेट यानी कि वृद्धि दर इसे कहा जाता है। परिवर्धन, परिवर्धन जैसे हमने वृद्धि पढ़, वृद्धि पढ़ा, वृद्धि में क्या होता है, कोशिका या एक किसी अंग का, स्पेशली अंग का या पार्ट्स का, बट पार्ट्स की बढ़त होना वृद्धि कहलाता है। लेकिन परिवर्धन यानी कि डेवलपमेंट क्या होता है, परिवर्धन तो अपन ने, वृद्धि तो अपन ने पढ़ लिया, वृद्धि में क्या होता है, एक तरह से बढ़त होती है, लेकिन एक डेवलपमेंट भी वर्ड आता है जिसे परिवर्धन बोलते हैं। तो इसे क्या होता है, एक जीव के जीवन चक्कर में आने वाले वे सभी बदलाव, एक जीव के जीवन चक्कर में आने वाले वे सभी बदलाव जो बीजांकुरण और जरावस्था के मध्य आते हैं। याद रखना दोस्तों, यानी कि जो एक जीव के जीवन चक्कर में आने वाले वे सभी बदलाव जो, जो बीजांकुरण, बीजांकुरण से, बीजांकुरण से जरा अवस्था के मध्य आते हैं। यानी कि जब बीज अपनी ज़मीन से बाहर निकलकर वो पौधा बनना स्टार्ट होता है, उस टाइम से लेके जब तक वो उसकी डेथ हो जाती है, जब तक पौधा मरता नहीं है, पौधे के जब तक एंड एंड टाइम नहीं आ जाता, तब तक जो चेंजेस होते हैं वो सभी चेंजेस परिवर्धन के अंदर आते हैं। किसके अंदर आते हैं? परिवर्धन के अंदर आते हैं। तो दोस्तों आपको परिवर्धन और वृद्धि में समझ आ गया होगा। वृद्धि क्या होती है? वृद्धि में तो बढ़त होती है। क्या होती है? वृद्धि में तो पार्ट्स की बढ़त होती है, ऑर्गन की बढ़त होती है, सेल्स की संख्या की बढ़त होती है, इन सभी की बढ़त होती है। लेकिन जो बीजांकुरण होता है, जो परिवर्धन होता है, परिवर्धन में चेंजेस आते हैं। कौन सी अवस्था में जो आपकी वयस्क अवस्था आती है, जैसे मैं आपने देखा होगा एनिमल्स या ह्यूमंस में भी देखा होगा आपने, बच्चे रहते हैं तब किस प्रकार रहते हैं, वयस्क अवस्था आते आते उनमें दाढ़ी मूछ आना, इस तरीके से जो भी चेंजेस आते हैं ये सभी डेवलपमेंट में आते हैं। किसमें आते हैं? डेवलपमेंट्स में आते हैं। बोलने का तरीका चेंजेस होना, मतलब अपने आप की पर्सनैलिटी चेंज करना, ये सभी डेवलपमेंट्स में आते हैं। लेकिन जो आपके प्लांट्स में भी इसी प्रकार होता है कि इसमें भी क्या होता है, प्लांट्स में भी यही होता है कि जो चेंजेस आते हैं, जैसे कि प्लांट ज़्यादा, प्लांट जो भी आपका पौधा रहेगा उसमें अलग अलग तरीके से बड़ा ज़्यादा ही उसमें गहरा होना, बहुत ज़्यादा फैल जाना, उसका अजीब तरीके से वो क्या होता है, वो परिवर्तन के अंदर आता है। तो ये तो हो गया अपना परिवर्तन की बात। आगे हम बात करते हैं पौधे पर्यावरण के प्रभाव के कारण या जीवन के विभिन्न चरणों में भिन्न परतों का अनुसरण करते हैं। यानी कि पौधे पौधे पर्यावरण के प्रभाव के कारण, पर्यावरण के जो भी प्रभाव है, जो भी इफेक्ट है उस या जीवन के विभिन्न चरणों में भिन्न पथों का अनुसरण करते हुए करते हैं ताकि विभिन्न प्रकार की संरचनाओं का गठन कर सके। इस क्षमता को प्लास्टिसिटी कहते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, प्लास्टिसिटी किसे कहा जाता है? तो प्लास्टिसिटी किसे कहा जाता है? तो प्लास्टिसिटी जो आपकी होने वाली है वो किसे कहा जाता है? प्लांट्स पर्यावरण यानी कि एनवायरनमेंट के इफेक्ट से और जीवन के विभिन्न चरणों में विभिन्न पत्तों को, विभिन्न पत्तों को, जो भी पथ होते हैं विभिन्न पथों को का अनुसरण करते हैं ताकि विभिन्न प्रकार की संरचनाओं का गठन कर सके, यानी कि प्लांट्स में बहुत ज़्यादा अलग अलग तरह की संरचनाएं बन सके। इस चीज़ को हम क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं प्लास्टिसिटी। यानी कि एनवायरनमेंट इफेक्ट से होने वाले होने वाले विभिन्न संरचनाओं का, विभिन्न प्रकार की संरचनाओं का गठन क्या कहलाता है, प्लास्टिसिटी कहलाता है। ठीक है दोस्तों, तो ये अपना पॉइंट नंबर थर्टीन कंप्लीट हो गया। अगले पॉइंट की ओर हम बढ़ते हैं, पॉइंट नंबर फोर्टीन। आज पूरे चैप्टर को करने की पूरी कोशिश करेंगे, जहां तक कोशिश रहेगी पूरा चैप्टर आज कर लिया जाएगा। वृद्धि तथा विभेदन के योग को परिवर्धन कहते हैं। वृद्धि तथा विभेदन यानी कि वृद्धि भी होगी इसमें, परिवर्धन के अंदर क्या होता है, क्योंकि आप सभी ने देखा बीजांकुरण के टाइम पे पौधा छोटा होता है, लेकिन बीजांकुरण के टाइम पे पौधा कितना इतना होता है, लेकिन थोड़े दिनों बाद इतना हो जाएगा, फिर इतना हो जाएगा, यानी कि इसमें वृद्धि भी तो हो रही है साथ के साथ, और इसमें कुछ विभेदन भी हो रहा है, कुछ चेंजेस भी आ रहे हैं, तो इसे क्या बोलते हैं हम, इसे बोलते हैं हम परिवर्धन। यानी कि वृद्धि और परिवर्धन, वृद्धि और विभेदन के योग को परिवर्धन कहा जा सकता है। तो सिंपली ये क्वेश्चन भी आपसे पूछा जा सकता है कि परिवर्धन क्या होता है, क्योंकि परिवर्धन में आपको दो तीन क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। परिवर्धन में क्या होता है, एक तो ऑप्शन रहेगा आपके पास कि वृद्धि और विभेदन के योग को, दूसरा ऑप्शन रहेगा आपके पास क्या चीज़ कि बीजांकुरण से जरावस्था तक आने वाले विभिन्न चेंज परिवर्तन कहलाते हैं, और तीसरा आपके पास रहेगा एक व दो
एक व दो तीन, एक और दो दोनों, इसके अलावा चौथा रहेगा नॉन, इनमें से कोई नहीं। तो आपको फिर क्या करना होगा, तीन राइट करना होगा, क्योंकि बीजांकुरण से जरावस्था तक भी जो चेंजेस होते हैं वो भी परिवर्तन के अंदर आते हैं। वृद्धि और विभेदन में के योग को भी परिवर्तन बोला जाता है, क्योंकि आप सभी को पता है जो बीजांकुरण के टाइम पे प्लांट छोटा सा होता है, लेकिन धीरे धीरे वो कब बड़ा हो जाता है, तो वो भी क्या है एक तरह से परिवर्तन के अंदर ही आता है। ठीक है, चलिए आगे हम बात करते हैं आंतरिक वृद्धि कारक, यानी कि जो भी आंतरिक वृद्धि कारक हैं वो कौन-कौन से हैं। तो देखते हैं इसमें आंतरिक यानी कि प्लांट्स के अंदर आंतरिक वृद्धि कारक कौन-कौन से हैं उनके अपन बारे में देख लेते हैं। अपन आंतरिक आनुवंशिक यानी कि अंतरकोशिकीय, आंतरिक आनुवंशिकीय, अंतरकोशिकीय और पीजीआर यानी कि अंतर, अंतर, अंतराकोशिकीय और अंतरकोशिकीय, दो तरह के होते हैं, अंतराकोशिकीय और अंतरकोशिकीय। ठीक है, बाह्य वृद्धि कारक कौन कौन से हैं जिनमें आपको आंतरिक कोई नहीं पूछेगा, अगर पूछता है तो अंतरकोशिकीय और अंतराकोशिकीय आपको लिख देना है। बाकी जो बाह्य कारक आते हैं, बाह्य कारक आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। सबसे ज़्यादा बाह्य कारक ही आपसे एंट्रेंस एग्जाम में एग्जामिनर पूछता है, तो आपको बाह्य कारक आपको पता होना जरूरी। कौन कौन से होते हैं बाह्य कारक, तो रट लेना इनको। आपका एक तो होगा टेम्परेचर यानी कि ताप, प्रकाश लाइट, जल वाटर, ओ टू एंड पोषक ऑक्सीजन, पोषक यानी कि न्यूट्रिएंट। ये चार चीज़ें, ये पांच चार चीज़ें हैं जो हैं ये पा-, पादप बाह्य, बाह्य वृद्धि कारक हैं। ध्यान रखना एक्सटर्नल ग्रोथ फैक्टर जो है वो यही है कि टेम्परेचर हो गया आपका, लाइट हो गई, वाटर हो गया, O2 हो गया और न्यूट्रिएंट हो गया। ये पांच ऐसे फैक्टर्स हैं जिनकी जो बाह्य रीजन है इनकी वजह से वृद्धि इफेक्ट होती है, या तो इनकी वजह से कम भी हो सकती है, इनकी वजह से बढ़ भी सकती है। तो ध्यान रखना दोस्तों कौन कौन से बाह्य कारक हैं वो आपको पता होना चाहिए। आपको क्लास कैसी लग रही है, अगर समझ में आ रही हो तो एंड तक देखते रहना और एक बार शेयर जरूर कर देना अपने उन फ्रेंड्स के लिए जिनको नर्सिंग ENTRANCE EXAM की तैयारी बिल्कुल सच्चे तरीके से करनी है, उनके पास ज़रूर शेयर करना। अगर आप चाहते हो कि जो बी दस, अगर आप अगर बीस तारीख से चाहो, अगर आप शेयर करते हो इस क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा, तो आपको बीस तारीख से क्वेश्चन पेपर स्टार्ट हो जाएंगे, हंड्रेड क्वेश्चंस डेली, एक पेपर डेली का। तो इसका मतलब आपको दस पेपर ज़्यादा मिलने वाले हैं। नहीं तो फिर मेरे अकॉर्डिंग तो मैं एक से करने वाला हूँ, कब से एक से करने वाला हूँ, एक दिसंबर से। तो इसका मतलब ये जाए कि आपको दस पेपर और ज़्यादा चाहिए तो आप अभी से शेयर करना है इसको, ताकि इस क्लास में बीस तारीख से पहले पहले एक हज़ार व्यू क्रॉस हो जाए। कैसे भी करके आप इस क्लास में एक हज़ार व्यू क्रॉस करवा दो। मैं इस क्लास के बाद दूसरी क्लासों में इसका अनाउंस शायद ही करूँ, मुझे नहीं लगता मुझे इसका अनाउंस करना चाहिए नहीं करना चाहिए, बट आप सभी से मैं बोल रहा हूँ एक बार, अभी मैं इसको बताना नहीं चाहता था, ये आपके लिए सरप्राइज ही रहने वाला था, लेकिन फिर मैंने सोचा बता देते हैं, बट वो अभी सरप्राइज ही रहेगा, कब स्टार्ट होता है वो मेरे ऊपर डिपेंड करता है, आप, आप शेयर करते हो तो ठीक है। चलिए आगे हम बात करते हैं जो कुछ हार्मोन्स वगैरह दे रखे हैं उनके बारे में हम बात करते हैं। थोड़े से एक मिनट आप एक बार लाइक कर दो, शेयर कर दो, क्योंकि पीडीएफ ऊपर नीचे हो गई तो मैं इसको चेक कर लेता हूँ कहाँ गई पीडीएफ। और इन सभी क्वेश्चन, सभी चैप्टर्स के जो अपने प्लांट्स फिजियोलॉजी के जो सभी चैप्टर्स हैं इनके सभी के क्वेश्चंस हम एक साथ ही करने वाले हैं। क्या एक साथ ही हम इसके क्वेश्चंस करने वाले हैं, तो ये भी आप ध्यान रखना।
आगे हम बात करते हैं अगले पॉइंट की ओर, जिसमें अपन को देखने को मिल रहा है ऑक्सिन, जिब्रेलिन, साइटोकाइनिन, पादप हार्मोन है, यानी कि जो ऑक्सिन हो गया, जिब्रेलिन हो गया, साइटोकाइनिन एक तरह से पादप हार्मोन है, जो वृद्धि उपचयन क्रिया यानी कि वृद्धि के लिए जो मेटाबॉलिज्म की मेटाबॉलिज्म क्रिया होती है, प्रोसेस होती है, जैसे कि कोशिका विभाजन, कोशिका प्रसार, प्रतिमान संरचना, अनु, अनुवर्तनी वृद्धि, पुष्प पुष्पन फलन, बीज संरचना आदि में सहायक है। यानी कि जो ऑक्सिन, जिब्रेलिन और साइटोकाइनिन प्लांट्स हार्मोन्स हैं, जो वृद्धि जो वृद्धि की उपचयन क्रियाओं जैसे कि कोशिका विभाजन, कोशिका प्रसार और प्रतिमान संरचना, अनुवर्तनी वृद्धि, पुष्प फलन तथा बीज संरचना आदि में सहायक हैं। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रख लेनी है ताकि आपको याद हो जाए अच्छे से। कुछ हार्मोन है जैसे कि पादप हार्मोन इथाइलिन, एब्सिसिक अम्ल जो गांव और जैविक और अजैविक रूप से उत्पन्न अनुक्रिया और सात प्रसुप्तता को विलगन विलंगन में सम्मिलित होता है। यानी कि पादप हार्मोन इथाइलिन हो गया, एब्सिसिक अम्ल हो गया जो कि गांव और जैविक और अजैविक रूप से उत्पन्न अनुक्रिया तथा सात प्रसुप्तता और विलंगन से समय सम्मिलित होते हैं। तो याद रखना जो इथाइलिन होता है और एब्सिसिक अम्ल होता है ये किस किस में काम आता है, गाँव और जैविक और अजैविक रूप से उत्पन्न अनुक्रिया में, यानी कि किसी जो कि गाँव यानी गाँव हो जाते हैं प्लांट्स पे, उस पर जैविक अजैविक रूप से जो भी अनुक्रियाएं उत्पन्न होती है उनमें, और साथ में जो प्रसुप्तता यानी कि पानी की कमी हो जाती है, सूख जाते हैं उस टाइम भी ये दोनों हार्मोन एब्सिसिक अम्ल काम आता है, आपको पता है। और विलंगन, विलंगन प्रसुप्तता मतलब बीज, जब बीज बन जाता है उसको बुआई नहीं करते, मतलब फसल फल आने के बाद उसके बीज को जब अपन स्टोर करके रखते हैं तो उस टाइम को प्रसुप्तता होती है, उस टाइम कौन सा हार्मोन आता है तो उसमें एब्सिसिक अम्ल उस साइड पर रहता है, दोनों हार्मोन जब काम आते हैं। विलंगन में भी ये सभी क्या होते हैं, शामिल होते हैं। प्रसुप्तता का मतलब होता है कि बीज को एक शांत अवस्था में रख दिया जाता है, किसमें, मतलब बीज को रख दिया जाता है, प्लांट्स को नहीं, बीज को रख दिया जाता है। जब बीज पक जाता है, फल पक जाता है तो उसका बीज जब निकाल कर उसको स्टोर करके रख देते हैं अगली बुआई तक, अगले जब अंकुरण तक उसको रख देते हैं, इसे बोलते हैं प्रसुप्तता। क्या बोलते हैं, प्रसुप्तता। इस टाइम पे एब्सिसिक अम्ल और इथाइलिन होते हैं। जबकि वृद्धि, जबकि कोशिका विभाजन, कोशिका प्रसार, प्रतिमान संरचना, वृद्धि, पुष्प फलन और बीज संरचना में काम आने वाले जो हार्मोन है ये तीनों हार्मोन होंगे ऑक्सिन, जिब्रेलिन और साइटोकाइनिन। ठीक है, ये तो किसके लिए होंगे, ये वृद्धि वगैरह के लिए होंगे। जबकि ये विपरीत परिस्थितियों में काम आने वाले हार्मोन है। इथाइलिन और एब्सिसिक अम्ल जो है दोनों विपरीत परिस्थितियों में काम आने वाले हार्मोन है, क्योंकि मनुष्य में नहीं, प्लांट्स में विपरीत परिस्थितियां आती हैं। अपन मानते हैं कि मनुष्य में, मनुष्य के पास ही विपरीत परिस्थितियां आती है, लेकिन मनुष्य के अलावा प्लांट्स में भी विपरीत परिस्थितियाँ परिस्थितियाँ आती रहती हैं। ठीक है, चलिए आगे हम बढ़ते हैं। ऑक्सिन हार्मोन परांकुर चोल शीर्ष को प्रभावित करता है। जो ऑक्सिन हार्मोन होता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डाल के लिख लेना कि प्रांकुर चोल को, चोल शीर्ष को प्रभावित करने वाला हार्मोन कौन सा है? तो प्रांकुर चोल चोल शीर्ष को प्रभावित करने वाला हार्मोन ऑक्सिन हार्मोन है और उसके प्रकाश की ओर मुड़ने का कारण है। यानी कि जो उसको प्रकाश की ओर मुड़ने का कारण कौन होता है? ऑक्सिन हार्मोन जो होता है प्रकाश की ओर मुड़ने वाला कारण भी होता है। ठीक है, जो प्रांकुर चोल होता है उसका शीर्ष प्रकाश की ओर क्यों मुड़ता है? ऑक्सिन हार्मोन की वजह से मुड़ता है और ऑक्सिन हार्मोन प्रांकुर चोल शीर्ष को क्या करता है? प्रभावित करता है। बात करते हैं संदमक बी और विलगित सेकेंड और डार डार्मिन एब्सिसिक अम्ल हार्मोन से संबंधित है। इंपॉर्टेंट, संदमक बी किससे संबंधित है? संदमक बी आपका एब्सिसिक अम्ल से संबंधित है। विलगित सेकेंड ये भी एब्सिसिक अम्ल से संबंधित है और डार्मिन, डार्मिन भी किससे संबंधित है? एब्सिसिक अम्ल से संबंधित है। आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ये वर्ड किससे संबंधित है, एब्सिसिक अम्ल से क्या-क्या संबंधित है? तो एब्सिसिक अम्ल से संदमक बी, विलगित सेकेंड और डार्मिन एब्सिसिक हार्मोन से संबंधित हैं। तो दोस्तों ये भी इंपॉर्टेंट बात आप ध्यान रख लेना। अभी अपने उन्नीस पॉइंट हुए हैं, लेकिन आप सभी को हर चीज़ क्लियर होती जा रही होगी, आपको कोई डाउट नहीं रह रहा होगा। बस आप सभी का सपोर्ट हमें चाहिए, आप सपोर्ट करिए, हम एक ही क्लास में आपका सब कुछ कंप्लीट करवाने की पूरी कोशिश करेंगे। अब जल्दी आपके लिए बहुत ज़बरदस्त खुशखबरियां आने वाली हैं। वाष्पशील पदार्थ पी ए आर इथाइलिन जो कि कंसीन्स द्वारा पके संतरों में सत्यापित किया जाता है, यानी कि वाष्पशील पदार्थ जो पी ए आर होता है, P A R ethylene, ethylene जो कि कंसीन्स के द्वारा पके संतरों के सत्यापित किया जाता है, में सत्यापित किया जाता है। ठीक है, चलिए अगले पॉइंट की ओर हम बढ़ते हैं। अगला पॉइंट है आपका 21। 21 का मतलब है कि इसमें क्या बोल रहे हैं कि मिलर और एफ स्कूग, मिलर और एफ स्कूग नाम के दो वैज्ञानिक थे और उनके सहयोगियों ने मिलकर साइटोकाइनिन हार्मोन का, हार्मोन की खोज की थी। एक हार्मोन था साइटोकाइनिन, जिसकी खोज किसने की थी? मिलर और स्कूग नाम के दो वैज्ञानिकों ने मिलकर की थी। तो आपको ये भी याद होना चाहिए, आपसे क्वेश्चंस पूछा जा सकता है कि साइटोकाइनिन यानी कि काइटेनिन, काइटे, काइनेटिन नामक हार्मोन की खोज किसने की थी? मिलर और एफ स्कूग नाम के वैज्ञानिक ने की थी और इसके साथ में इसके इनके जो भी सहयोगी थे वो सभी साथ थे। ऑक्सिन हार्मोन जो कि अगले पॉइंट में है कि ऑक्सिन हार्मोन जो कि कृषि और बागवानी में व्यापक रूप से प्रयोग किया जाता है, यानी कि ऑक्सिन हार्मोन जो है वो कृषि में, बागवानी में व्यापक रूप से क्या किया जाता है, प्रयोग किया जाता है। और पादप परिवर्धन के दौरान पादप परिवर्धन के दौरान परोह कटिंग में मूल आरंभन में सहायता करता है, यानी कि पादप परिवर्धन जब किया जाता है तो आपने देखा होगा जो कलम लगाना, कटिंग लगाना, उनमें क्या किया जाता है, उन जगह पे इस ऑक्सिन हार्मोन में इनको डिब्बों के, यानी कि जो भी वो कलम होती है उसको ऑक्सिन हार्मोन में डिबो के उसको मिट्टी में लगा दिया जाता है। तो ये सभी किसमें किया जाता है, ऑक्सिन हार्मोन के थ्रू किया जाता है। तो मूल आरंभन में सहायता करता है, ठीक है। आगे हम बात करते हैं अगले पॉइंट की ओर, उच्च पादपों में वृद्धि करती अग्रस्थ कलिका, यानी कि जो भी उच्च पादप होते हैं, हाईएस्ट प्लांट होते हैं, हायर हायर प्लांट होते हैं, उन हायर प्लांट में जब अग्रस्थ कलिका वृद्धि करती है तो पार्श्व जो कक्षस्थ कलिका होती है, यानी कक्ष में जो कलिका होती है उसकी वृद्धि को क्या कर देती है, अवरोधित कर देती है। यानी कि एक ऐसा प्लांट है जिसमें एक पार्श्व कलिका भी नहीं कर रही है और ये ज़्यादा वृद्धि करने लग जाती है, तो इनकी जो वृद्धि होती है वो क्या हो जाती है, अवरोधित हो जाती है। इस घटना को हम बोलते हैं शीर्षस्थ प्रधानता, यानी कि इसे क्या बोलते हैं, शिखाग्र प्रधानता इसे बोलते हैं, प्रधानता इसे बोलते हैं। यानी कि शीर्षस्थ या शिखर को जो उसका शिखर होता है, शिखर को क्या देना, प्रदान प्राइमरी देना, यानी कि प्रायोरिटी से देना इससे बोला जाता है। आगे हम बात करते हैं अगले पॉइंट की ओर। अगला पॉइंट अपना पॉइंट नंबर 24, सिर छेदन प्रक्रिया जिसके परिणाम स्वरूप पार्श्व कलिका की वृद्धि होती है। यानी कि सिर छेदन एक ऐसी प्रक्रिया है, आपसे पूछा क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि सिर छेदन नहीं, इस क्वेश्चन ऐसा पूछा जाएगा कि कलिका, पार्श्व कलिका की वृद्धि के लिए कौन सी प्रक्रिया अपनाई जाती है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको ये बनने वाला है कि जो आपका सिर छेदन प्रक्रिया होती है उसके परिणाम स्वरूप कौन सा परिणाम स्वरूप क्या होता है, तो उसके परिणाम स्वरूप पार्श्व कलिका की वृद्धि होती है। यानी कि जो प्लांट अपना ये से बढ़ रहा था इसमें पार्श्व कलिका है, अगर अपन इसकी ये ज़्यादा बढ़ रही, टिप ज़्यादा बढ़ रही है, मतलब उसका शीर्ष ज़्यादा बढ़ रहा है, अगर शीर्ष ज़्यादा बढ़ रहा है, अगर इसको अपन यहाँ से काट देंगे तो ये इसकी वृद्धि यहीं रुक जाएगी, बाकी फिर इनकी वृद्धि बढ़ने लग जाएगी। यानी कि जो पार्श्व कलिकाएँ होती है इनकी वृद्धि क्या हो जाती है, बढ़ने लग जाती है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है कि सिर छेदन प्रक्रिया में के दौरान सिर छेदन प्रक्रिया के परिणाम स्वरूप पार्श्व कलिकाओं की वृद्धि होती है। चाय और बाड़ बनाने में व्यापक रूप से लागू होती है। इंपॉर्टेंट इसके एग्जाम्पल रहेंगे कि सिर छेदन जो प्रोसेस होती है इसके एग्जाम्पल कौन कौन से, तो सिर छेदन जो प्रक्रिया है उसके एग्जाम्पल है आपके चाय और बाड़, ये सभी क्या सिर छेदन प्रक्रिया के एग्जाम्पल रहने वाले हैं। अगला पॉइंट से आपका ऑक्सिन हार्मोन अनिषेक फलन को प्रेरित करता है। जो ऑक्सिन हार्मोन होता है अनिषेक फलन को प्रेरित करता है। तो आपसे यह भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि अनैच्छिक फलन को, अनैच्छिक अनैच्छिक फलन को कौन प्रेरित करता है, तो कौन सा हार्मोन है जो अनैच्छिक फलन को प्रेरित करता है, तो ऑक्सिन हार्मोन जो होता है, ऑक्सिन हार्मोन यानी कि ऑक्सिन नामक एक हार्मोन होता है जो अनैच्छिक फलन को प्रेरित करता है और जाइलम विभेदन को नियंत्रित करता है। जो जाइलम का विभेदन होता है उसको कौन नियंत्रित करता है, तो जाइलम विभेदन को भी ऑक्सिन हार्मोन ही नियंत्रित करता है। कौन करता है देख लेना आप सभी कि ऑक्सिन हार्मोन एक तो अनिषेक फलन को प्रेरित करता है, किसको, अनिषेक फलन को प्रेरित करता है। दूसरा क्या करता है, जाइलम विभेदन को नियंत्रित करता है। आगे हम बात करते हैं जिब्रेलिन हार्मोन। जिब्रेलिन हार्मोन अंगूर के डंठल की लंबाई को बढ़ाता है। सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे फेमस जो एग्जांपल है इसका जिब्रेलिन हार्मोन का वो यही है कि अंगूर के डंठल की जो लंबाई होती है उसको जिब्रेलिन हार्मोन बढ़ाता है, सेब के आकार को बढ़ाता है।
सबसे जाना माना एग्जाम्पल इसका है अंगूर के डंठल की लंबाई को बढ़ाना, साथ में सेब के आकार को बढ़ाता है और आंसू उद्योग में माल्टिंग की गति को बढ़ाता है। यानी कि तीन एग्जाम्पल इसके साथ साथ मैंने दे रखे हैं। इसके तीन कार्य हैं जिब्रेलिन हार्मोन के जो मैं आपको बता रहा हूँ। अंगूर के डंठल की लंबाई को बढ़ाता है, सेब के आकार को बढ़ाता है और आंसू उद्योग में, आंसू उद्योग जो होते हैं उनमें क्या करता है, माल्टिंग की गति को बढ़ाता है। किसकी गति को? माल्टिंग की जो गति होती है उसको बढ़ाता है। तो आपको क्लास कैसी लग रही है? अभी 26 पॉइंट हुए, 79 पूरे पॉइंट रहने वाले। तो मैं इस क्लास को एक ही वीडियो में आप सभी के लिए लेकर आया हूँ, क्योंकि अगर आपको मेरी मेहनत पसंद आ रही है तो शेयर ज़रूर करना, क्योंकि यार आप ही के लिए मेहनत की जाती है। क्योंकि एक बात बताओ, जितना आप, आप क्लास देखोगे उतना टाइम आपका वेस्ट नहीं होता जितना मेरा मैं एक क्लास रिकॉर्ड करने में होता है, क्योंकि उसको रिकॉर्ड करना, एडिटिंग करना और साथ साथ बोलने में आपको पता है कितनी एनर्जी लॉस होती है, खुद का टाइम शेड्यूल बिगड़ जाता है आप सभी के कुछ लिए कुछ करने के लिए। बट आप सभी हमारे लिए कुछ थोड़ा सा सपोर्ट नहीं करते, इसलिए फिर हमें भी थोड़ा सा बुरा लगता है। मैंने कल भी आपसे टेलीग्राम पर या जो आपका टेलीग्राम चैनल है और ग्रुप है वहाँ भी मैसेज किया था, मैंने आपसे पूछा था कि यार अगर आपको लेना पसंद नहीं हो, मेरी क्लासेज अगर अच्छी नहीं लगती हो तो बता दो ताकि मैं इस क्लासेज को छोड़ दूँ। बट फिर भी आपका कोई उसमें बहुत सारों का सर ऐसा मत करो, आप रूटली क्यों हो रहे हो, आप गुस्से क्यों हो रहे हो, इस वजह से मैंने सोचा चलो क्लास ले लेते हैं। और अगर आपका अच्छा रिस्पॉन्स रहा तो मैं आपके लिए 20 तारीख से खुशखबरी ला रहा हूँ। 20 या 21 से आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी आ जाएगी इसी चैनल पर। बस आपको चैनल को सब्सक्राइब करके अभी से बेल आइकन बटन ऑन कर लेना होगा, ठीक है। तो दोस्तों इस क्वेश्चन आगे हम बढ़ते हैं। अब जिब्रेलिन अपन ने देख लिया, ऑक्सीजन का काम क्या था? ऑक्सीजन का काम था एक तो अनिषेक फलन को प्रेरित करना, दूसरा जाइलम विभेदन को नियंत्रित करना। जो आपका जिब्रेलिन है, जिब्रेलिन का है अंगूर के डंठल की लंबाई को बढ़ाना, सेब के आकार को बढ़ाता है, इसके साथ साथ आंसू उद्योग में माल्टिंग की गति को बढ़ाता है कौन? जिब्रेलिन हार्मोन। ये चीज़ें अपन ने पढ़ ली हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं उससे पहले मैं बता दूं, एक बार आप शेयर कर दीजिए, लाइक करो मत करो, लेकिन शेयर करना आपका काम है, शेयर जरूर करना। अगले हार्मोन जो अपना आता है साइटोकाइनिन, जिसकी खोज की थी मिलर और एप स्को के सहयोगियों ने मिलकर इसकी खोज की थी। काइनेटिन इसका नाम भी है। और इस हार्मोन का क्या काम है? तो साइटोकाइनिन जो हार्मोन होता है कई पत्तियों के निर्माण में किस किस में काम आता है? पत्तियों के निर्माण में, कई पत्तियों के निर्माण में, पत्तियों में क्लोरोप्लास्ट, पार्श्वीय प्रवाहवर्धी और अपस्थानिक प्रवाह के निर्माण में सहायता करता है। तो ध्यान रखना दोस्तों, पहले तो पत्तियों का निर्माण भी करता है कौन? कई पत्तियां ऐसी होती हैं जिनके निर्माण में साइटोकाइनिन हार्मोन काम आता है, पत्तियों में, क्लोरोप्लास्ट में और पार्श्व प्रवाहवर्धी यानी कि जो पार्श्ववर्धी होती है उनमें भी साइटोकाइनिन हार्मोन काम आता है। इसके साथ साथ अपस्थानिक प्रवाह निर्माण में भी सहायता करता है कौन? जो अपस्थानिक प्रवाह निर्माण होता है उसमें भी साइटोकाइनिन हार्मोन सहायता करता है। तो ये सारी चीज़ें आपको साथ के साथ याद होती जाएगी। अगर मैं लाइव सेशन लेता हूँ तो लाइव से आप ही को नुकसान है दोस्तों। अगर आप बोल रहे हो कि आप लाइव क्यों नहीं लेते, तो लाइव से आप ही को नुकसान है। क्यों? क्योंकि लाइव में क्या होता है, आपका बहुत टाइम वेस्ट होता है। कोई कमेंट करने लग जाता है, उसके कमेंट देखने लग जाए, उसमें बहुत टाइम होता है। इतना टाइम आपके पास नहीं है मेरे प्यारे दोस्तों। बस आपको तो इतना पढ़ना है जितना मैं पढ़ा रहा हूँ, इतना पढ़ लो। आपके लिए आज का स्टडी प्लान मिल ही गया होगा, उस स्टडी प्लान को फॉलो करते जाइए, हंड्रेड परसेंट आपका सिलेक्शन हो जाएगा आपके नर्सिंग फेवरेट नर्सिंग कॉलेज में, ठीक है।
चलिए इस क्वेश्चन का आपको पता लग गया क्या होगा इसका, प्रोहो, प्रो निर्माण में सहायता करता है। आगे हम बात करते हैं एथिलीन एक गैसीय पीजीआर है। एथिलीन जो हार्मोन है वो क्या है, एक गैसीय पीजीआर है। क्या है दोस्तों, एथिलीन एक गैसीय पीजीआर है। देखो गैसीय एथिलीन, एथिलीन जो होता है, एथिलीन जो हार्मोन होता है एक सरल गैसीय हार्मोन है। और यहाँ जो पीजीआर लिखा हुआ है इसका मतलब मैंने शॉर्ट लिख रखा है, इसमें इसका मतलब आप ये है कि प्राकृतिक गैस जो आपका पीजीआर हार्मोन है, इस पी गैसीय का एक पीजीआर, पीजीआर हार्मोन है। कौन सा हार्मोन है, पीजीआर हार्मोन है, जो कि जरावस्था को प्राप्त होते हुए ऊतकों और पकते हुए फलों को संश्लेषित करता है। यानी कि एथिलीन एक क्या है, सरल गैसीय पीजीआर है, सरल गैसीय पीजीआर है, जो क्या करता है, जरावस्था प्राप्त ऊतकों और पकते हुए फलों को द्वारा संश्लेषित होते हैं। ठीक है, किसके द्वारा संश्लेषित होते हैं, पकते हुए फलों द्वारा संश्लेषित होते हैं। लिख लेना साथ के साथ आप पीजीआर की फुल फॉर्म लिख लेना, plant growth regulator. Plant growth regulator होता है इसका फुल फॉर्म, तो आप फुल फॉर्म अपनी लिख लेना साथ के साथ। अगर आप लिखते चल रहे हो, अगर आपको फुल फॉर्म याद नहीं रहती तो प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर होता है। और ये जो आपका एथिलीन होता है, एथिलीन एक प्राकृतिक, प्राकृतिक गैस हार्मोन है, प्राकृतिक गैसीय हार्मोन, यानी कि ये किसी के द्वारा डेवलप नहीं किया जाता, ये एक प्राकृतिक हार्मोन होता है, प्राकृतिक गैसीय हार्मोन होता है। कौन सा, एथिलीन। और पीजीआर की फुल फॉर्म आपको पता होनी चाहिए, प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर इसकी फुल फॉर्म होती है। ठीक है, जो ये एथिलीन हार्मोन होता है जरा अवस्था यानी कि ओल्ड एज अवस्था को प्राप्त होते हुए ऊतकों और पकते हुए फलों द्वारा संश्लेषित होता है, यानी कि पक्के हुए पकते जो पक, पकने लगते हैं जो फल उनके द्वारा संश्लेषित होता है। इसके साथ साथ ये जरा अवस्था जो भी प्राप्त ऊतक होते हैं यानी कि जिनकी डेथ होने जा रही थी जिन ऊतक की, उन ऊतकों में ये देखने को मिलता है। ठीक है, बात हो गई अपनी एथिलीन की। एथिलीन हार्मोन जो को फलों के पकने के दौरान श्वसन की गति को बढ़ाता है। पका, पकने के दौरान क्या करता है, जो काइमेटिक की गति, काइमेटिक होती है, श्वसन की गति को क्या करता है, बढ़ाता है। किसको, जो एथिलीन हार्मोन होता है वो फलों के पकने के दौरान, पकने के दौरान किसको बढ़ाता है, श्वसन की गति को बढ़ाता है। तो ये पॉइंट भी आपका कंप्लीट हो गया। एथिलीन हार्मोन फलों के पकने के दौरान क्या काम करता है, तो श्वसन की गति को ये बढ़ाता है। बात करते हैं अगले पॉइंट की। एथिफोन हार्मोन जो मूल वृद्धि और मूल रोम निर्माण को प्रेरित करता है। एथिफोन हार्मोन एक हार्मोन होता है जो किस किस को काम करता है, ये, ये हार्मोन मूल वृद्धि और मूल निर-, मूल रोम के निर्माण को प्रेरित करता है। तो दोस्तों ध्यान रखना, मूल, मूल वृद्धि, मूल की वृद्धि और मूल रोम में जो निर्माण होता है उसको प्रेरित कौन करता है, तो एथिफोन हार्मोन जो होता है वो इसको निर्माण करता है। तो ये चीज़ आपको साथ के साथ लिखते चलना है, नोट करते चलना है। एथिलीन के स्रोत के रूप में एथिफोन का सर्वाधिक व्यापक रूप से प्रयोग किया जाता है, यानी कि जो एथिफोन है, एथिफोन क्या है, एक तरह से एथिलीन हार्मोन ही है। इसका उपयोग इथेफोन या इसे इथेफोन भी बोला जाता है, अप्राकृतिक रूप से इसे निर्माण किया जाता है। क्या बोला जाता है इसे, इथेफोन भी बोला जाता है, या इसे टू क्लोरो एथिल फॉस्फोरिक अम्ल बोला जा से प्राप्त किया जाता है, यानी कि जो आपका किससे प्राप्त किया जाता है इसको, एथिफोन को, इसको प्राप्त किया जाता है टू क्लोरो एथिल फॉस्फोरिक अम्ल से, से प्राप्त किया जाता है। किसको? एथिफोन हार्मोन को। और एथिफोन हार्मोन एक तरह से अप्राकृतिक यानी कि आर्टिफिशियली बनाया गया हार्मोन होता है, आर्टिफिशियली हार्मोन होता है। कौन सा वाला? जो आपका एथिफोन हार्मोन है। जबकि एथिलीन क्या है? एथिलीन एक प्राकृतिक हार्मोन, लेकिन एथिफोन इसका अप्राकृतिक रूप है। ठीक है, चलिए एथिलीन, एथिलीन हार्मोन जो खीरा में मादा पुष्पों को बढ़ाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि खीरा में मादा पुष्पों, पुष्पों को, मादा पुष्पों को बढ़ाने का काम कौन करता है और उसकी पैदावार को कौन बढ़ाता है। तो जो खीरा होता है, खीरा के लिए जो आवश्यक हार्मोन होता है वो होता है आपका एथिलीन हार्मोन। एथिलीन हार्मोन मादा पुष्पों को बढ़ाता है और साथ में पैदावार को भी बढ़ाता है। ठीक है दोस्तों, किस किस को बढ़ाता है? एथिलीन हार्मोन खीरा में मादा पुष्पों को बढ़ाता है और साथ में पैदावार को भी बढ़ाता है। बात करते हैं एब्सिसिक अम्ल। एब्सिसिक अम्ल विलगन, विलगन और सुप्तता, सुप्तता को प्रेरित करता है। किस किस को? सुप्तता को प्रेरित करता है। कौन? जो आपका एब्सिसिक हार्मोन होता है वो सुप्तता, सुप्तता और विलगन को प्रेरित करता है। यानी कि इसका मतलब ये हुआ कि विलगन का मतलब होता है पत्तियों पर छिड़कने से उनका शीघ्र विलगन हो जाता है। यानी कि ए बी ए का जो गोल होता है, ए बी ए यानी कि एब्सिसिक एसिड का जो गोल होता है उसको अगर हम पत्तियों पर डाल देते हैं, किसी प्लांट्स की पत्तियों पर डाल देते हैं, उसको छिड़क देते हैं, तो उसका क्या हो जाता है, जल्दी से वो टूट जाती है, छूट जाती है वहाँ से, अपने प्लांट से जहाँ से जुड़ी रहती है वहाँ से छूट जाती है। ये, ये कब किया जाता है? जब पानी की कमी आ जाती है तब ऐसी कंडीशन की जाती है कि उसको पत्तियों में छिड़क दिया जाता है तो पत्तियाँ प्लांट से जड़ जाती है। इसे विलगन बोलते हैं। सुप्तता क्या होती है? परसुप्तता इसे बोल सकते हैं, सुप्तता इसे बोला जा सकता है। मैंने पहले बताया था परसुप्तता का मतलब क्या होता है, बीजों की परसुप्तता यानी कि कली की वृद्धि और अंकुरण हो जाता है, यानी कि परसुप्तता ऐसी होती है। ए बी ए कलियों और बीजों की परसुप्तता को प्रेरित करता है, ये बात आपको पता है। इसे परसुप्तता में क्या होता है, जिससे कलियों की वृद्धि और अंकुरण हो जाता है। क्या होता है? परसुप्तता की वजह से कलियों की वृद्धि और अंकुरण हो जाता है। तो एब्सिसिक अम्ल किस किस काम में आता है? विलंगन में और परसुप्तता में ये काम आता है। इसके साथ साथ वृद्धि का संदमन में भी आता है, जीर्णता में भी आता है। और इसका जो स्पेशली नाम है वो है आपका स्ट्रेस हार्मोन। प्लांट का स्ट्रेस हार्मोन किससे बोला जाता है? तो प्लांट का जो स्ट्रेस हार्मोन होता है वो बोला जाता है आपके किसको? एब्सिसिक अम्ल को ही बोला जाता है। क्या बोला जाता है? प्लांट का स्ट्रेस हार्मोन, यानी कि ये तनाव, तनाव वाला हार्मोन जो है आपका तनाव हार्मोन के रूप में किसका उपयोग किया जाता है? जो आपका एब्सिसिक अम्ल होता है, एब्सिसिक अम्ल पर एब्सिसिक अम्ल जो होता है इसे स्ट्रेस हार्मोन बोला जाता है, यानी कि तनाव के रूप में, तनाव हार्मोन के रूप में भी इसे जाना जाता है। क्यों, क्यों जाना जाता है कि ए बी ए का निर्माण पत्तियों के जलाभाव की स्थिति में बढ़ जाता है, यानी कि ए बी ए हार्मोन जो होता है उसका निर्माण कब बनता है? मुख्यतः जल का जब अभाव हो जाता है ना पत्तियों में, तब ए बी ए हार्मोन का ए बी हार्मोन का निर्माण होने लगता है, जिससे रंध्र का बंद होना प्रेरित होता है। सबसे इंपॉर्टेंट काम क्या करता है एबीए हार्मोन, जो रंध्र होते हैं प्लांट रंध्र, अपने जो रंध्र पड़े, रंध्र के बारे में मैंने बताया था, जो रंध्र होते हैं उनको क्या करने का काम करता है, बंद करने, बंद कर देता है। इससे छप्पन प्रतिशत वाष्पोत्सर्जन और चौदह प्रतिशत प्रकाश संश्लेषण की कम को भी कम कर देता है। जो आपका एबीए हार्मोन होता है फिफ्टी सिक्स परसेंट, फिफ्टी सिक्स परसेंट याद रखना, लिख लेना साथ के साथ ही। ए बी हार्मोन होता है जो 56 परसेंट तो किसको कम कर देता है, 56 परसेंट को कम कर देता है। ए बी हार्मोन 56 परसेंट कम कर देता है वाष्पोत्सर्जन को, और उसके साथ साथ 14 परसेंट कम कर देता है किसको, 14 परसेंट वो कम कर देता है प्रकाश संश्लेषण की दर को कम कर देता है, यानी कि प्रकाश संश्लेषण इतना कम हो जाता है। तो याद रखना ए बी ए क्या एक स्ट्रेस हार्मोन होता है, ये जीर्णता विलगन, जीर्णता विलंगन और सुपर प्रसुप्तता, प्रसुप्तता इसके साथ साथ वाष्पोत्सर्जन रोधी के रूप में भी इसका यूज किया जाता है, ठीक है, और स्पंदन का, संदमन का भी कार्य करता है। आगे हम बात करते हैं एब्सिसिक अम्ल हार्मोन जो पादप उपापचय और बीजों के अंकुरण को संदमन करता है। तो अभी मैंने बताया एब्सिसिक अम्ल ए बी ए का काम क्या होता है। ए बी ए का काम होता है कि अंकुरण को संदमन करना और उपापचय को संदमन करना, ये सभी किसका कार्य होता है, ए बी ए के काम होते हैं, ठीक है। किसके काम होते हैं, ए बी ए के ये काम होते हैं, ठीक है। आपने सब ए बी ए की फुल फॉर्म भी आपसे डायरेक्ट पूछ सकता है, क्योंकि एग्जामिनर इतना हार्ड क्वेश्चन नहीं बनाएगा, जिसमें इजी इजी क्वेश्चन बनाएगा तो वहाँ ए बी ए की फुल फॉर्म आपसे पूछी जा सकती है। तो इसकी जो फुल फॉर्म होती है वो होती है एब्सिसिक एसिड, एब्सिसिक एसिड होती है इसकी फुल फॉर्म, इसे स्ट्रेस हार्मोन भी बोला जाता है। अगला क्वेश्चन, दिवस और दिन और रात्रि काल के प्रतिपादपों की पुष्पन प्रतिक्रिया प्रतिदीप्तकालिता कहलाती है, यानी कि दिन और रात्रि, दिन और रात का, रात के प्रतिपादपों की पुष्पन प्रतिक्रिया क्या कहलाती है, परदीप्तिकालिता कहलाती है। यानी कि जो आपके प्लांट्स होते हैं उनमें जो पुष्प आते हैं, पुष्पादपों के जो पुष्पन की प्रतिक्रिया होती है उसे क्या बोलते हैं, दीप्तिकालिता कहलाती है। इसके बारे में किसने बताया था, अमेरिकी वैज्ञानिक थे गार्डनर और एलोड, उन्होंने 1920 में इसके बारे में बताया। सर्वप्रथम दो वैज्ञानिक थे जिन्होंने पुष्पन पर दीप्तकालिता के प्रभाव का अध्ययन किया था। कौन कौन से थे वैज्ञानिक, अमेरिकी वैज्ञानिक थे, एक का नाम था गार्डनर, दूसरे का नाम था एलोड, जिन्होंने 1920 में इसके बारे में बताया था। दीप्तकालिता के बारे में 1920 में दो वैज्ञानिकों ने बताया था, गार्डनर और एलोड नामक वैज्ञानिक ने इसके बारे में बताया था, ठीक है। तो आप सभी को ये चीज़ पता होना चाहिए। और आप अभी इस चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं कर रखा हो आपने या आपके फ्रेंड्स ने, तो उनके पास ज़रूर इस चैनल का नोटिफिकेशन जाना चाहिए, उनके बारे, उनको इस चैनल के बारे में पता लगना चाहिए, क्योंकि ये चैनल आपके लिए ज़बरदस्त तरीके से मेहनत कर रहा है और आपके लिए ज़बरदस्त मेहनत करवा रहा है। अगले पॉइंट की हम बात करते हैं बसंतीकरण। बसंतीकरण क्या होता है? दीप्तकालिता मतलब दिन की दीप्तकालिता वगैरह के बारे में, दीप्तकालिता के बारे में जो बताया गया था वो ये था कि दिन की वह लंबाई, लंबाई जो पौधों के पुष्पन के लिए अनुकूल हो, यानी कि दिन की वह लंबाई जो तो पौधों के पुष्पन के लिए अनुकूल हो, दिन की आपेक्षिक लंबाई अथवा आपेक्षिक पर दीप्तिकाल के प्रति पौधे की अनुक्रिया को दीप्तकालिता कहते हैं। यानी कि दिन या रात की, बस अपन को दिन और रात को इस प्रकार मेंटेन करना है कि वो पुष्पन के लिए क्या हो, कंप्लीट हो, पुष्पन के लिए अनुकूलन हो, बस इतना सा उसको रखना है। और हिलमैन नामक एक वैज्ञानिक थे जिन्होंने उन्नीस सौ उनहत्तर में बताया था, आपको याद होना चाहिए अगर आपने पढ़ा होगा, आरबीएससी बुक से पढ़ा होगा, प्रदीप्ता काल, दीप्तिकालिता के बारे में, प्रदीप्तिकालिता के बारे में आपने पढ़ा होगा, तो प्रकाश तथा अंधकार अवधियों के अंतराल के प्रति पौधे की जो अनुक्रिया होती है उसे क्या बोला जाता है, दीप्तकालिता बोला जाता है। किसने बताया था ये बात? ये बात बताई थी आपके हिलमैन नामक वैज्ञानिक ने उन्नीस सौ उनहत्तर में बात बताई थी कि प्रकाश तथा अंधकार, प्रकाश तथा अंधकार की जो वो टाइम पीरियड्स होता है उस अंतराल में प्रति पौधे की अनुक्रिया, प्रति पौधे, प्रति पौधों की अनुक्रिया को दीप्तकालिता कहते हैं। ठीक है, अगला पॉइंट अपना, यदि पुष्पन गुणात्मक, गुणात्मक और मात्रात्मक तौर पर कम तापमान में अनावृत होने पर निर्भर करता है तो इससे घटना को बसंतीकरण कहा जाता है। आपको बस डेफिनेशन याद रखनी है, बसंतीकरण किसे कहते हैं, तो बसंतीकरण जो होता है वो किसे कहा जाता है, बसंतीकरण कहा जाता है कि यदि पुष्पन, पुष्पन गुणात्मक और मात्रात्मक तौर पर, किस पर, गुणात्मक और मात्रात्मक तौर पर कम तापमान में अनावृत हो, किसमें, कम तापमान पर वो खुल जाए, यानी कि जो गुणात्मक हो गया या तो उसकी क्वालिटी और जो मात्रा यानी कि क्वांटिटी और क्वालिटी, क्वालिटी एंड क्वांटिटिव तौर पर, क्वालिटी और क्वांटिटिव के अकॉर्डिंग कम टेम्परेचर पर, यानी कि जितना होना चाहिए उससे भी कम टेम्परेचर पर पुष्प का खिल जाना, पुष्प का क्या हो जाना, खिल जाना, अनावृत होने पर निर्भर, खिल जाना पर निर्भर करता है। इस घटना को क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं बसंतीकरण, इसे कहा जाता है। क्या कहा जाता है इसे, बसंतीकरण कहा जाता है। चलिए दोस्तों, आपको ये क्लास समझ में आ रही होगी। क्या ये क्लास लंबी हो रही है? मुझे लग रहा है क्वेश्चन क्लास लंबी होगी, आज की क्लास में नहीं हो पाएगी। इसको हम ओनली 45 मिनट की रखेंगे, इसको 40 पॉइंट अपन पूरे कर लेते हैं, फिर इसके बाद 40 पॉइंट जो बचेंगे इसको कल वाले क्लास में कर लेंगे, क्योंकि क्लास बहुत लंबी हो चुकी है। आप मुझे बताना आपको क्लास समझ में आ रही है या नहीं आ रही, ये आपको बताना होगा। बात करते हैं अगले पॉइंट की ओर। अगला पॉइंट अपना क्या बोलता है, अगला पॉइंट अपन ने बसंत एक जीवित वस्तु के लिए वृद्धि को सर्वाधिक आधारभूत और सुस्पष्ट विशेषता के रूप में जाना जाता है। यानी कि एक जीवित वस्तु के लिए जो वृद्धि होती है, आपकी ग्रोथ होती है, ग्रोथ के ग्रोथ को सर्वाधिक आधारभूत यानी कि सर्वाधिक आधारभूत और सुस्पष्ट वृद्धि के रूप में क्या किया जाता है, जाना जाता है। ठीक है, कोशिकीय स्तर पर वृद्धि वृद्धि जीव द्रव्य की मात्रा में वृद्धि का परिणाम होता है। यानी कि कोशिकीय स्तर पर जो वृद्धि होती है ना, वो किसके आधार पर होती है, वो उसकी मात्रात्मक मात्रा में वृद्धि के परिणाम में होती है, परिणाम में होती है। विभेदन के दौरान कोशिका अपनी कोशिका भित्ति और जीव द्रव्य कुछ व्यापक संरचना में बदलाव से गुजरती है। जो विभेदन होता है, विभेदन में क्या होता है, विभेदन के दौरान कोशिका अपनी कोशिका भित्ति और जीव द्रव्य कुछ व्यापक संरचनात्मक बदलाव से गुजरती। ये वृद्धि के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स फिर आ गए थे जो अपन को पढ़ना जरूरी है। किसी कल इस टॉपिक में फिर दोबारा से पढ़ेंगे, कुछ जो चीज़ें नहीं आएगी वो नई चीज़ें देखेंगे और कुछ अच्छे तरीके से इसको पढ़ लेंगे। कल अपनी ये क्लास कंप्लीट हो जाएगी, मतलब ये चैप्टर आपका कंप्लीट हो जाएगा। क्योंकि लॉन्ग क्लास हो गई तो लॉन्ग क्लास सभी को लेने की इच्छा नहीं होती, इसलिए थोड़ा सा ज़्यादा ही लॉन्ग हो गया। तो मैं इस क्लास को यहीं अब ख़त्म करूँगा।
चालीस पॉइंट में मैंने सोचा था कि आज हो जाएगी, लेकिन इसमें थोड़ा सा एक्सप्लेन करना भी ज़रूरी था, इसलिए थोड़ी आपकी क्लास लंबी खिंच गई। आप बताना आपको ये अच्छी लगी या नहीं लगी। बात करते समान विभज्योतकी से, समान विभज्योतक से पैदा हुई कोशिकाएं संरचनाएं उत्तक परिपक्व होने पर भिन्न भिन्न तैयारी करते हैं। इनको, इसको उन्मुक्त विभेदन से जानते हैं। किससे जानते हैं इनको? उन्मुक्त विभेदन से जानते हैं। किस किस को? समान विभज्योतक से पैदा हुए कोशिका संरचनाएं, पैदा हुए कोशिकाएं संरचनाएं उत्तक परिपक्व होने पर, क्या उत्तक परिपक्व होने पर भिन्न भिन्न तैयार करते हैं, भिन्न भिन्न तैयार करते हैं। इसको उन्मुक्त विभेदन से जानते हैं। इसको क्या बोलते हैं? उन्मुक्त विभेदन से इनको जाना जाता है। ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतना ही काफ़ी। आपको क्लास कैसी लगी? कल इस क्लास को वापस इसी जगह से स्टार्ट करेंगे और आप सभी रेडी रहना। आपने अगर केमिस्ट्री और बायो फिजिक्स की क्लास नहीं ली हो तो उनको भी ज़रूर देख लेना दोस्तों। फिजिक्स में आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट एमसीक्यू मैं डेली रेगुलर प्रोवाइड करवाता हूँ। आप सभी को अगर अच्छा लगता हो तो ज़रूर शेयर करना और बताना दोस्तों, अपने सारे फ्रेंड्स को बताना। आपका काम है तो बता दिया करो यार, हमारा थोड़ा सा आपसे भी हेल्प हो जाएगी और आपकी भी हमारी वजह से हेल्प हो जाएगी, आपकी वजह से हमारी भी हो जाएगी। तो दोस्तों शेयर ज़रूर करना उनके पास, जो भी नए हो सब फ्रेंड्स के पास शेयर करना ज़रूरी होता है। इसके अलावा जिसने भी पीडीएफ नहीं ली हो पीडीएफ ले सकते हो। दो सौ सैंतालीस रुपये में आपको PCB की पीडीएफ मिल रही है। बिल्कुल ये सारी चीज़ें आपको PCB की पीडीएफ में पढ़ने को मिल जाएगी। फिजिक्स की आपको सिक्सटी नाइन रुपीज़ की, केमिस्ट्री की आपको केमिस्ट्री की आपको सेवेंटी नाइन रुपीज़ और आपकी जो बायो की है, बायो की आपकी रहेगी नाइन्टी नाइन रुपीज़ की आपको प्राइस रहने वाली है। ऑफर is close, offer आपका ख़त्म हो चुका है, ऑफर जो आया था वो ख़त्म हो चुका है। अगर आप इस क्लास को शेयर करते हो, एक हज़ार प्लस व्यू इसमें आते हैं तो जल्दी आपके लिए बीस तारीख से पहले पहले आपके लिए क्लासेस स्टार्ट करने की मैं प्लान कर लूँगा, एमसीक्यू क्लासेस। फिर आपकी ये थ्योरी क्लासेज मैं अब बंद कर दूंगा, क्योंकि एमसीक्यू आएंगे तो थ्योरी क्लास का अपन क्या करेंगे फिर, ठीक है। तो आप सभी इस पर अच्छे से शेयर करना ताकि आपके लिए जल्द ही प्रॉफिट मिल जाए। लेकिन आपका एमसीक्यू हो गया चार पाँच दिन में शायद चैप्टर भी अपने लगभग कंप्लीट होने वाले ही हैं, ठीक है। कुछ ही चैप्टर अपने पास बच रहे हैं, मतलब तीस पेज अपने पास बच रहे हैं, तो लगभग चार पेज, पाँच छः पेज अपन डेली के खींचेंगे तो उसमें भी अपना हो जाएगा लगभग लगभग सारा, ठीक है दोस्तों। तो आज की क्लास में इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में। जब तक के लिए आप बने रहिए हमारे साथ, और हमारा चैनल आपको पसंद आता है तो अभी लाइक करिए, अभी शेयर करिए और अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन ऑन कर लीजिए। धन्यवाद दोस्तों।